Hello everyone, welcome back my YouTube channel technical jugaad Hindi में आपका एक बार फिर से स्वागत है फ्रेंड। मेरा नाम है राज और आज की वीडियो में फ्रेंड मेरे पास एक वायरलेस हेडफोन आया हुआ है रिपेयरिंग के लिए और ये देख सकते हो फ्रेंड इस टाइप का ये हेडफोन है और ये एक सैमसंग कंपनी का हेडफोन है फ्रेंड, ओरिजिनल वाला, ठीक है। यहाँ पे आप हल्का सा देख भी सकते हो फ्रेंड कि यहाँ पे सैमसंग लिखा गया है, ठीक है। तो ये एक ओरिजिनल प्रोडक्ट है फ्रेंड। इस टाइप के मार्केट के अंदर काफ़ी सारे वीवो, ओप्पो, सैमसंग, एमआई के काफ़ी सारे इस टाइप के हेडफोन बिक रहे हैं मार्केट में, जो कि आपको 200, 250, 300 के अंदर मिल जाएंगे फ्रेंड। बट उसके अंदर जो बैटरी बैकअप है फ्रेंड वो बिल्कुल जीरो है। इसलिए फ्रेंड मैं आपको बता रहा हूँ कि आप उस टाइप के डिवाइस बिल्कुल भी ना खरीदें। तो फिलहाल ये मेरे पास बिल्कुल ओरिजिनल वाला हेडफोन है फ्रेंड और इसके अंदर प्रॉब्लम ये है फ्रेंड कि ये पानी में गिर गया था, जैसे कि कस्टमर ने मुझे बताया। तो उसके बाद उन्होंने पानी में गिरने के बाद फ्रेंड इसको खोल खाल के सुखा दिया धूप के अंदर, ठीक है। तो उसके बाद कुछ दिन चला, उसके बाद फ्रेंड इसकी जो आवाज़ है उसके आवाज़ के अंदर खरखर की आवाज़ आ रही है, यानी उन्हें आवाज़ साफ नहीं सुनाई दे रही, तो इसलिए मेरे पास रिपेयरिंग के लिए आया हुआ है। तो आज की वीडियो में फ्रेंड हम देखेंगे कि अगर आपके पास भी इस टाइप का कोई हेडफोन है जिसके अंदर आवाज़ की प्रॉब्लम है तो आप उसका क्या सोल्यूशन कर सकते हो। तो फुल डिटेल से ये वीडियो होने वाली है फ्रेंड। और वीडियो को आगे स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा फ्रेंड कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और घंटे के बेल आइकन पे क्लिक करें। तो चलिए फ्रेंड सबसे पहले अब हमें इसको खोलना पड़ेगा क्योंकि इसके स्पीकर के अंदर प्रॉब्लम बताई, तो सबसे पहले हम इसको खोलेंगे, उसके बाद देखते हैं कि इसके आगे हमें क्या करना है, ठीक है। तो कंटिन्यू स्टेप बाय स्टेप हम काम करेंगे। तो इसको सबसे पहले खोलने के लिए फ्रेंड यहाँ पे आप देखोगे साइड में एक कट दिया गया है, ठीक है। हो सकता है कि आपके पास जो डिवाइस हो उसके अंदर कट ना दे रखा हो, लेकिन आपको क्या करना है, कॉर्नर से कहीं ना कहीं से स्पेस बनाना है। तो आपको कोई पैनी सी चीज लेनी है और उसकी मदद से खोलना है। तो मेरे पास फिलहाल ये चिमटी है फ्रेंड, इसकी मदद से मैं खोलूंगा इसको। तो यहाँ से हम इसको स्पेस बनाएंगे और इस तरीके से ये देखिए आराम से खोलना है। कहीं लॉक वगैरह होते हैं फ्रेंड तो ये टूट ना जाए, इस तरीके से हमें बड़े आराम से इसको खोल लेना है। तो ये देखिए फ्रेंड बड़े आराम से खुल भी गया है, इसको हम खोल लेते हैं। और ये देखिए हम इसको अब साइड में रखते हैं। ये इसके ऊपर का बटन है फ्रेंड, इसको भी हम साइड में रखते हैं। तो ये देखिए इस टाइप का इसके अंदर बोर्ड दिया गया है पूरा, ये आप देख सकते हो इस टाइप का इसके अंदर बोर्ड है, ठीक है फ्रेंड। तो जैसे कि कस्टमर ने मुझे बताया कि इसके अंदर जो आवाज़ की प्रॉब्लम हो रही है, तो अगर आपके स्पीकर के अंदर बिल्कुल भी आवाज़ ना जाए फ्रेंड, ठीक है, या फिर खरखर की आवाज़ आए, तो उसके कंडीशन में आप क्या कर सकते हो वो मैं आपको बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले आपको इसकी वायर को चेक करना है। अब तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, ये इस टाइप को बोर्ड को दूसरी तरफ करने पे हमें क्या क्या दिखाई दे रहा है। यहाँ पे हमें चार वायर दिखाई दे रही है, ठीक है। तो इसमें से दो वायर जो है ये हमारे स्पीकर की वायर है, ठीक है। तो आपको सबसे पहले स्पीकर की वायर को ऐसे चेक कर लेना है, कहीं से लूजिंग वगैरह या फिर वायर कहीं से हटी तो नहीं है। तो यहाँ पे तो फ्रेंड मुझे वायर वगैरह बिल्कुल ओके दिखाई दे रही है। अगर आपके हेडफोन के अंदर इस बैटरी की प्रॉब्लम हो या बैकअप की प्रॉब्लम हो या फिर आपकी बैटरी से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप ये बैटरी वाली कनेक्शन को देख सकते हो फ्रेंड। यहाँ पे देखिए बैटरी ऐसे कुछ लिखा हुआ है, बैटरी प्लस और ये माइनस, ठीक है, ये ऊपर वाला प्लस है, ये माइनस है। तो इस तरीके से आप पढ़ के देख सकते हो फ्रेंड और वायर को लगा सकते हो। तो यहाँ पे फ्रेंड हमने चेक तो कर ही लिया है, जैसे कि कस्टमर ने बताया कि इसमें खर खर की आवाज़ आ रही है। तो उस कंडीशन में फ्रेंड, अब इस कंडीशन में हम क्या कर सकते हैं, तो इसका स्पीकर की प्रॉब्लम है। तो स्पीकर की प्रॉब्लम है, हमने वायर तो देख लिया, तो वायर तो बिल्कुल ओके है, ठीक है। तो हमें क्या करना है, इसके स्पीकर को रिप्लेस करना पड़ेगा। अब ये स्पीकर फ्रेंड आप कहाँ से मार्केट के अंदर तो ये स्पीकर आपको मिलेगा नहीं, तो मैं उसका एक तरीका आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले हम इसका स्पीकर को निकाल लेते हैं इस तरीके से, और ये पानी में जाने के बाद ही ख़राब हुआ है फ्रेंड। तो ये देखिए इस टाइप का ये स्पीकर है, और इस टाइप का स्पीकर फ्रेंड आप निकाल सकते हो अपनी पुरानी लीड के अंदर से, ठीक है। तो ये हमारी पुरानी लीड है, इसके अंदर से मैंने तोड़ के ये देखिए इस टाइप का स्पीकर निकाल लेना है आपको। आपको पुरानी लीड तो मिल ही जाएगी फ्रेंड, क्योंकि आजकल ये लीड वगैरह बहुत ख़राब होती रहती है, तो उस कंडीशन में आप उनके स्पीकर को निकाल के इसके अंदर यूज कर सकते हो। तो इनका अगर आप साइज देखोगे फ्रेंड तो लगभग सिमिलर है, एक जैसा साइज है। तो इसके अंदर आपको कुछ भी नहीं करना है, इसके अंदर जो आवाज़ फटी फटी आ रही है तो ये स्पीकर को निकाल के आपको रिप्लेस करना है, ठीक है। तो चलिए हम इस वायर को निकाल लेते हैं, उसके बाद इसको इसके अंदर फिट करते हैं, ठीक है फ्रेंड। तो ये देखिए फ्रेंड, मैंने ये पुराना वाला स्पीकर इसका निकाल दिया है, और ये हमने जो पुरानी लीड से निकाला था वो उसको इसके अंदर कनेक्शन कर दिए हैं, ठीक है। तो इस तरीके से हम इसको अब दोबारा से इसके अंदर फिट कर लेंगे। तो इस तरीके से फ्रेंड जो चीज़ें मार्केट में नहीं मिलती तो आप थोड़ा सा जुगाड़ लगा के हमें कहीं ना कहीं से ऐसे निकालनी पड़ती हैं ऐसी चीज़ें। तो इस तरीके से हमने इसको फिट कर देना है, ठीक है। तो बिल्कुल प्रॉपर फिटिंग तो नहीं आ सकती इस तरीके से, लेकिन आपका काम जरूर चल जाएगा फ्रेंड, क्योंकि इन लीड के अंदर भी आवाज़ अच्छी आती है, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड हमें क्या करना है, इस रबड़ को वापस से इसके अंदर लगा देना है बस। उसके बाद ये हमारा काम बन गया, ठीक है। क्योंकि हमें स्पीकर की ज़रूरत थी तो स्पीकर हमें मिल गया है, सेम क्वालिटी का नहीं मिला तो क्या दिक्कत है। इस तरीके से ये दोबारा से लग गया है और इसको हम अब पैक कर देंगे और ये हमारा स्पीकर बिल्कुल ओके हो गया है। तो इस तरीके से फ्रेंड आप भी जुगाड़ थोड़ा सा दिमाग लगा के ढूंढ सकते हो चीज़ों को, जो चीज़ें हमारी वेस्ट होती हैं उस चीज़ों को आप यूज कर सकते हो। तो यहाँ पे जैसे कि ये ख़राब लीड थी फ्रेंड, उसके स्पीकर को हमने अपने वायरलेस हेडफोन के अंदर यूज कर लिया है, ठीक है। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी फ्रेंड हमें ज़रूर कमेंट करके बताएं, और इस वीडियो से रिलेटेड आपका कोई भी सवाल हो या जवाब हो या आप कुछ मुझसे पूछना चाहते हो फ्रेंड तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में लिखें। तो आशा करता हूँ फ्रेंड आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी, और अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो फ्रेंड तो ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और घंटे की बेल आइकन पे क्लिक करें। तो चलिए फ्रेंड फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।